नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब के मुक्तसर जिले में मंगलवार दोपहर मुक्तसर कोटकपुरा रोड पर सवारियों से भरी एक बस नहर में गिर गई। यह बस मुक्तसर से कोटकपुरा जा रही थी। बस के नहर के पुल पर लगे लोहे के एंगल से टकराने के बाद यह हादसा हुआ, जिससे बस का आधा हिस्सा नहर में जबकि आधा ऊपर हवा में लटक गया। इस हादसे में अब तक आठ सवारियों की मौत हो चुकी है, जबकि कई लोग लापता है। मृतकों में से पांच की पहचान हो चुकी है। ये मुक्तसर, फाजिल्का, फरीदकोट और भटिंडा के रहने वाले हैं। तीन लोगों की अभी तक शिनाख्त नहीं हो सकी है। पुलिस को अभी तक 11 घायल मिले हैं। प्रशासन के मुताबिक बस में करीब 35 सवारियां थीं। अभी भी कई लोगों के नहर में बहने की आशंका जताई जा रही है। शुरुआती जांच में सामने आया है कि यहां बारिश हो रही थी। इस दौरान बस ड्राइवर ने अचानक ब्रेक लगाया, जिससे बस बेकाबू हो गई और एंगल से टकराकर रेलिंग तोड़कर नहर में गिर गई।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।